नमस्कार में हूँ दिबान जी मुईत्रा जमू कश्मीर के पुलिस महानेदेशक दिलबाग सिंग ने 22 जुलाई को श्रीनगर में प्लाजमा स्क्रीनिंग कैम्प का उधगाटन किया ये शिविर जमू कश्मीर पुलिस और स्वास्त्य और चिकित्सा शिक्षा विभाग द्वारा श्रीनगर के कश्मीर नर्सिंग होम में आयोजद किया गया इस दोरान जमू कश्मीर पुलिस के डीजीपी दिलबाग सिंग ने बताया कि हमारे 300 से ज़ादा जवान कोविड नाइनटीन से उभर चुके हैं और उनमे 26 लोग आज अपना प्लाजमा डोनेट कर रहे हैं हमारे जो पुलिस के लोग अपने काम करते करते काफी लोग पॉजिटिव टेस्क किये थे और अब ये रिकावर कर चुके हैं इसमें काफी बड़ी तदाद में लोगों ने वलंटियर किया 300 से ज़ादा लोग हमारे हैं जो रिकावर कर चुके हैं आज 26 के क्रीव हमारे लोग हैं जो वलंटियर करके आए हैं अपना टेस्क करवाने के लिए और प्लाजमा डोनेट करने के लिए जो पहल है मुझे लगता कश्मीर में पहली बार हो रहा है और हम चाहते हैं कि बाकी लोग जो सिवल साइड पे भी रिकावर कर चुके हैं वो लोग अगर सामने आते हैं तो मुझे लगता है कि किसी जरूरत मंद मरीज के हम काम आ सकते हैं हम लोग पुलीस की तरफ से जरूर फसिलिटेट करेंगे अगर मान लीजे कोई बार के जिले से जहां आ करके गौर्मनेट मेडिकल कॉली तक आ करके डोनेट करने के लिए आना चाता है तो हम अपनी तरफ से टांस्पोर्ट देने का हो बाकी चीजों की जरूरत हो हम उनको लाएंगे जहां पर उनकी मदद भी करेंगे उनको वापस भी डॉप करेंगे हम जुरूर फसिलिटेट करना चाहेंगे गौर तलब है कि जमू कश्मीर में कोविड-19 मामलों की कुल संख्या अब तक 15,258 तक पहुँच गई इसके इंद्रिशासित प्रदेश में इस वक्त 6,540 अक्टिव केसिज, 8,455 लोग इस वारस से रिकवर हो चुके जबकि 263 लोगों को अपनी जान गवानी पड़ी